नमस्कार, मैं हूं सरिता और आप देख रहे हैं Loktantra Samachar. अक्षय तृतीया के दिन परशुराम जयंती मनाई जाती है। आइए जानते हैं कौन है भगवान परशुराम और आखिर क्यों आता है भगवान परशुराम को इतना गुस्सा। हिंदी मान्यता के अनुसार परशुराम कोई और नहीं बल्कि भगवान विष्णु के छठे अवतार थे। माना जाता है कि भगवान परशुराम का जन्म छह उच्च ग्रहों के योग्य में हुआ, इसलिए वह तेजस्वी, ओजस्वी और वर्चस्वी मनुष्य बने। परशुराम ही थे जिनकी इशारे पर नदियों की दिशाएं बदल जाया करती थी। अब तक भगवान परशुराम पर जितनी भी साहित्य प्रकाशित हुए हैं उनसे पता चलता है कि मुंबई से कन्याकुमारी तक के क्षेत्रों में आठ कोणों में बांटकर परशुराम ने प्रांत बनाया था और इनकी रक्षा की प्रज्ञा भी ली थी। पुरानी कथाओं में भगवान परशुराम के गुस्से को लेकर कई कहानियां प्रचलित है। आइए देखते हैं ऐसी कौन सी कहानियां हैं। कहा जाता है कि एक बार परशुराम ने क्रोध में आकर भगवान गणेश का एक दांत तोड़ दिया था। इसके अलावा भी कई ऐसी घटनाएं हैं जिनमें परशुराम के क्रोध की कहानियां मिलती है। कहा जाता है कि इनके क्रोध से सभी देवी देवता भयभीत रहा करते थे। अगर आपके पास भी भगवान परशुराम को लेकर कोई और जानकारी है तो हमें हमारे कमेंट बॉक्स में शेयर करें।